अगर आपने अभी तक में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चल दीसे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन भी जरू दबा दीचेगा ताकि आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन स्टाइन पर मिलते रहे और आज की वीडियो में हम assessment का आगे का topic discuss करेंगे कि assessment कितने तरीके के होते हैं types of assessment मतलब आंकलन कितने प्रकार का होता है इससे पहले हमने measurement के बारे में मापन के बारे में पूरा topic discuss किया हुआ है और assessment के meaning definition के बारे में भी हमने last video में discuss किया था आप जा करके प्लेइलिस्ट में चेक कर सकते हैं जो हमारा assessment of learning subject है उसी नाम से इसकी प्लेइलिस्ट बनी हुई है तो चलिए आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कितने तरीके का assessment या फिर आंकलन होता है types of assessment यह आप देख सकते हैं यह बहुत सारे types का होता है तो सबसे बहले हम बात करते हैं formal assessment हम यह भी बात करेंगे कि यह assessments हैं क्या पहले नाम देख लेते हैं एक होता है formal assessment फिर होता है informal assessment उसके बाद है objective assessment फिर है subjective assessment Formative Assessment, Summative Assessment, Diagnostic Assessment, Internal Assessment, External Assessment, Continuous and Comprehensive Assessment, Known Reference Assessment, Criterion Reference Assessment, Synoptic Assessment, Terminal Assessment, Continuous Assessment अब ये इतने तरीके के assessment होते हैं ये तो हमें बते चल गया अब हम ये जानते हैं कि इनको हम कहते क्या है ये होता क्या है ठीक है हर एक assessment को जानेंगे सबसे पहले जानते है formal assessment क्या होता है इन दिस इसमें क्या होता है जो teacher होता है वो grades देता है या फिर certificate करता है या फिर certify करता है एक बच्चे को कि वो pass है या fail है classroom में साथ में बच्चों को promote किया जाता है इसमें यह बताया जाता है कि बच्चा fail है pass है उसको उसी class में रहना है या फिर उसको next class में भेजा जाएगा यह सारा इस assessment के अंदर आता है यहाँ पे यह सारा judgment जो होता है यह सारा जो फैसला लेना होता है यह teacher बच्चे के performance के हिसाब से लेता है जो उसने classroom में perform किया है कि बच्चे ने किस तरीके से classroom में पढ़ाई की है कैसे वो discipline में था नहीं था क्या behavior था बच्चे का कितना वो attentive था नहीं था इन चीज़ों को भी ध्यान में रखा जाता है और यह assessment basically written form में होता है यह तो हम देखते ही है कि performance ठीक है यह तो चीज़ यहाँ पे matter करती है बट यह assessment written form में होता है written form में means जैसे आपको पता होगा हमारे half way exams होते हैं quarterly exams, final exams होते हैं या फिर classroom में कोई test भी होता है तो वो भी written form में ही होता है उससे यह मापा जाता है या हम कहीं इस चीज़ का unklin लगाया जाता है कि बच्चे को classroom में जो पढ़ाया गया था वो उसे कितना समझ में आया है और कितना समझ में नहीं आया है उसके बाद आता है informal assessment इसमें जो teacher होता है वो बच्चे के learning difficulties को observe करता है और वो effective steps भी लेता है उन difficulties को overcome करने के लिए मतलब वो बच्चे की मदद करने की भी पूरी अपना involvement दिखाता है बच्चे का पूरी मदद करने के लिए आगे step उठाता है ताकि बच्चे की जो learning difficulties है जो उसे दिक्कत हो रही है याद करने में वो भी दूर हो जाए साथ में बच्चे की learning enhance हो जाए मतलब बच्चे की learning अच्छे तरीके से take place करें उसे और अच्छे तरीके से चीज़े समझ में आने लगें यह type of assessment written form पे based नहीं होता है यहां पे assessment observations पे based हैं जैसे कि वो किस तरीके से behave कर रहा है क्या बोल रहा है या फिर orally अगर उसे कोई question पूछा गया है तो वो उस किस तरीके से उस question का answer दे रहा है या नहीं दे रहा है यह सारा informal assessment में आ जाता है even एक teacher जो है बच्चे से normally बातचीत करके भी पता लगा सकता है कि बच्चे को कोई difficulty है learn करने में या नहीं है तो वो फिर teacher को अगर लगता है कि कोई learning difficulty है तो वो बच्चे को मदद कर सकता है effective steps take कर सकता है उसके बाद आजाता है objective assessment objective assessment क्या होता है इसके अंदर teacher जो है वो student के learning को इस तरीके से assess करता है जहां पर वो objective type questions बच्चे से बूचता है जैसे उसने multiple choice questions पूच लिए, fill in the blank question पूच लिए, match the following पूच लिए या फिर analogी type questions उसने पूच लिए उसके हिसाब से वो बच्चों को check करते हैं, judge करते हैं और marks देते हैं उसके बाद आता है subjective assessment subjective assessment में क्या होता है इसमें teacher इस चीज़ पर ध्यान देता है कि explanation ability क्या है बच्चे की, माल लीजिए बच्चे से कोई question पूचा गया है या वो written form में और oral form में दोनों में हो सकते हैं और objective type भी दोनों में हो सकता है अमाल लीजिए question कोई पूचा गया बच्चे से की वो फिर वहां पर यह देखा जाता है कि वो किस तरीके से उस चीज को explain करके दर्शार रहा है किस तरीके से वो explain कर रहा है example है जैसे long question answer बच्चे से पूच लिए essay type questions पूच लिए स्टूडेंट्स अपने feelings को यहां पर express करते हैं next assessment है diagnostic assessment इस type के assessment में जो teacher होता है वो determine करता है बच्चे की क्या strength है क्या weakness है क्या knowledge है कितनी knowledge बच्चे के पास में है और कितनी वो gain कर रहा है क्या skills है बच्चे की इन सारी चीजों को determine किया जाता है analyze किया जाता है और यह type of assessment जो है इस primarily use होता है बच्चे के difficulties को diagnose करने के लिए उसके बाद है internal assessment internal assessment और external assessment यह तो बहुत common words है common चीजे हैं जो हम normally अपने school life में college life में सुनते हैं internal assessment क्या होता है इसमें जो teacher होता है वो बच्चे को evaluate करता है what they do when they are in the classroom जब बच्चे classroom में है तो वो क्या कर रहे है this assessment serves a basis for professional development के लिए एक basis serve करता है इस assessment में teacher valuable information collect करता है student के बारे में classroom में basically क्या होता है न बच्चे को कोई experiments दिखाया गया है या फिर कोई भी working model के बारे में बताया गया है तो बच्चे से जब exam होता है तो बच्चे से उन चीज़ों के बारे में पूछा जाता है और किस तरीके से बच्चा बता रहा है एक तो internal assessment वो होता है दूसरा internal assessment होता है कि बच्चे को मतलब बच्चा क्या कर रहा है classroom में जब वो है वो चीज भी matter करती है क्योंकि discipline, behavior, यह सारी चीज बहुत जादा matter करती है assessment में तो यह internal assessment के अंदर भी आ जाती है अब बात करते है external assessment की, assessment is also known as standardized assessment भी हम external assessment को कहते है इस assessment में teacher assess करता है कि किस तरीके से student चीज़ों को learn किया है student ने and use that knowledge outside of the school एक external assessment तो हम यह सुनते हैं कि बाहर से external examiner आता है और हम कुछ perform कर रहे हैं, experiment कर रहे हैं तो उस चीज को examine करके हमें marks देते हैं ठीक है और external assessment में एक और चीज आ जाती है कि किस तरीके से teacher एक चीज को determine करता है, एक चीज को assess करता है कि किस तरीके से एक बच्चे ने classroom में चीज़ें सीखी और किस तरीके से वो बच्चा है जो उन चीज़ों को जो उसने सीखी है वो उपनी classroom के बाहर, school के बाहर कहां कहां किस way में use कर रहा है वो भी external assessment में आ जाता है फिर है synoptic assessment synoptic assessment में ये देखा जाता है कि जो बच्चे को चीजें सिखाई गई है उससे बच्चे के कितनी learning टेक प्लेस की है क्या बच्चे के behavior में या फिर बच्चे के personality में कितना change आया है कितना बच्चे का development हुआ है और जो चीजें उसने सीखी है वो चीजें उसने अपनी day-to-day life में कहां use की है और कहां use नहीं की है अब बात करते हैं non-reference assessment की non-reference assessment में क्या होता है test लिये जाते हैं, ranks दिये जाते हैं और बच्चों के आपस में comparison किये जाते हैं like first, second, third, fourth criterion reference क्या होता है इस assessment में performance जो होती है student की, वो measure की जाती है एक set of criteria fix करके कि हाँ, इस criteria में 90 to 100 के अंदर जितने बच्चों के marks आए हैं वो किस criteria के हैं फिर second, 80 to 90 के बीच में कितने marks आए हैं वो दूसरे criteria के हैं इस तरीके से criteria set कर देते हैं वो criterion reference assessment हो जाता है उसके बाद बात करते हैं formative assessment की ये assessment continuous या ongoing process भी कहलाता है कि usually एक teacher के द्वारा ही carried out होता है इसमें क्या होता है classroom में continuously जो teacher है वो बच्चों को assess करता रहता है इसके अंदर सारी चीज़ें आ जाती है बच्चों की learning difficulties भी आ जाएंगी बच्चों का behavior आ जाएगा discipline आ जाएगा जो चीज़ें सिखाए गई है वो कितनी समझ में आई है नहीं आई है feedback भी आ जाएगा और ये type of assessment written oral assessment दोनों type का हो सकता है अब बात करते हैं summative assessment की ये type of assessment एक ऐसा assessment होता है जहाँ पे बच्चे के learning को sum up किया जाता है या summarize किया जाता है यहाँ पे ये चीज़ देखी जाती है कि कितना बच्चे का development हुआ है एक particular time period में और summative assessment एक ऐसा assessment होता है जो at the end of the year होता है या half early, quarterly या final exams में होता है ठीक है यहाँ पे कोई formative assessment नहीं होता यहाँ पे summative assessment होता है जहाँ पे बच्चे को ranks दिये जाते है like yearly exams end of the course अब बात करते है terminal exams की terminal exams तो हमें बता है half early, quarterly, final exams उनको terminal exams कहते हैं या first term, second term, third term हम बोलते हैं या semester wise बोलते हैं next है continuous assessment वो ही है जो formative assessment था ongoing जो basis होता है ongoing basis पे यह depend करता है और हमेशा चलता रहता है so आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना शेयर करने ना भूलेगा चानल को सब्सक्राइब करने ना भूलेगा बेल नोटिफिकेशन को दबाना ना भूलियेगा